प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस बहत्तरवें वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ कोल yard management. यार्ड में जो हम कोयला रखते हैं, जो कोयले रखने के लिए बना होता है, उसका भी रखने का, उसको रिक्लेम करने के लिए कुछ डिसिप्लिन मेंटेन करने होते हैं। नहीं वो ऐसा करने से हमारी असुविधाएँ इतनी बढ़ जाती हैं कि हमको काम डबल टाइम में, ट्रिपल टाइम में और बहुत परेशानी से करना पड़ता है। थोड़ा सा यार्ड का डिसिप्लिन मेंटेन करने से हमारी सुविधाएँ बहुत बढ़ जाती है। हमको कोयला स्टोर करने के नॉर्मली दो तरीके अपनाते हैं। एक हमको स्टोर करने का जगह है बंकर फ्लोर में, बंकर के अंदर। बंकर के अंदर जो कोयला रखा जाता है उसमें भी काफ़ी बहुत सारे बंकर होते हैं, काफ़ी कोयले उसमें भी रखे जाते हैं और उसको लाइव स्टोरेज कहते हैं। मतलब एक बार बंकर में अगर हम कोयला डाल दिए तो जो है that is ready to use in the furnace, not furnace, in between pulverisation coal mill के द्वारा किया जाता है। तो बंकर से कोल मिल में जाता है, पल्वराइजेशन के बाद वो बंकर में सीधा बर्निंग कम्बशन के लिए चला जाता है। ये पहला है लाइव स्टोरेज। दूसरा है हम डेड स्टोरेज बोलते हैं। डेड स्टोरेज जो कोल यार्ड में कोयला रखा जाता है उसको डेड स्टोरेज बोलता है। कोल यार्ड में डेड स्टोरेज जो बोलता है इसको जो इमीडिएट यूज नहीं करते हैं, इसको यूज करते हैं एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड. इसके रखने के तरीके ये होते हैं कि साल के कुछ ऐसे समय होते हैं जब हमको कोयला सरप्लस मिलता है। सरप्लस इन द सेंस कि जितना हमको जनरेशन के लिए ज़रूरत है उससे हमको ज़्यादा कोयले की आपूर्ति होती है, उससे ज़्यादा कोयला मिलता है तो हमको यार्ड में रखना होता है। और कभी साल के ऐसे समय आते हैं, पर्टिकुलरली मानसून, जो कोयले की सप्लाई बहुत कम होती है, उस समय हमको कोयले को यार्ड से उठा करके और बंकर में डालना पड़ता है ताकि हमारा जनरेशन प्रभावित ना हो और जनरेशन जो है अनइंटरप्टली चलता रहे। तो इस इसलिए इसको डेड स्टोरेज बोलते हैं। इसको इसलिए रखा जाता है कि एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड। लेकिन रखने कुछ तरीके हैं। रखने के लिए जो प्रोसेस अपनाते हैं उसको हम स्टैकिंग कहते हैं। जिस मशीन के द्वारा हम स्टैकिंग करते हैं उसको स्टैकर रिक्लेमर कहते हैं। तो जो रखने का तरीका है उसका कुछ सिद्धांत यह है कि जब हम कोयला यार्ड में रखते हैं तब जो है हमको रखने के लिए कभी भी स्टैकिंग करते समय उसका बूम को 90 डिग्री में रख करके नहीं करना चाहिए। 90 डिग्री पर रख के करेंगे तो क्या होगा कि हमारा कोयला रिक्लेम करते समय वो out of the reach of stacker reclaimer चला जाता है, रिक्लेमर के रीच के बाहर चला जाता है, उसको रिक्लेम नहीं कर पाते, तो हमको उस समय असुविधा होती है। इसलिए हमको within reach of stacker reclaimer रखने के लिए रिक्लेमिंग के समय हमको उसका कोई डिसिप्लिन डिसिप्लिन है कि जब हम स्टैकिंग करें तो हम जो है 30 डिग्री से लेकर के और 60 डिग्री के बीच में ही स्टैक करें।
इस बीच में अगर हम स्टैक करेंगे तब क्या होगा कि हमको रिक्लेम करते समय कोई असुविधा नहीं होगी, हम पूरा का पूरा जो है कोयला उठा पाएँगे, रिक्लेम कर पाएँगे। इसलिए ये हमको स्टैकिंग को डिसिप्लिन को मेंटेन करना है। दूसरा स्टैकिंग का डिसिप्लिन ये है कि जो कोयला स्टैकिंग करते समय जो हम स्टैकर रिक्लेमर से यार्ड में कोयला जो ड्रॉप करते हैं, जो गिराते हैं, ऊंचाई से नहीं गिराना चाहिए। ऊंचाई से गिराने से हम लोग के लिए बहुत नुकसान है। पहला नुकसान यह है कि गिराते समय हमका गुड क्वालिटी अब जो डस्ट है वो उड़ जाता है और बाहर एटमॉस्फेयर में चला जाता है, जिससे एटमॉस्फेयर पॉल्यूट होता है। या जो उड़ के जाता है बहुत वो गुड क्वालिटी ऑफ कोल होता है, क्योंकि उसका सीवी बहुत हाई होता है। गुड क्वालिटी ऑफ कोल हल्का होता है और उड़ने की टेंडेंसी ज़्यादा रहती है। उसको ड्रॉप हाइट जो है बहुत कम एज मिनिमम एज पॉसिबल रखना चाहिए, जिसको नॉर्मली जो है ऑपरेटर अवॉइड करते हैं। वो करना बहुत ही नुकसानदेह है और बहुत ही लॉस है। इसलिए जब स्टैकिंग करते समय जहाँ कोयला गिरता है उसके बिल्कुल जहाँ तक संभव है नज़दीक में रखना चाहिए और स्टैक करना चाहिए। स्टैक करने का दूसरा नियम हम अपना के चलना चाहिए कि एक मीटर डेढ़ मीटर से ज़्यादा एक बार स्टैक नहीं करना चाहिए, उसके बाद स्टैकर को आगे बढ़ा लेना चाहिए। ऐसा करके जब हो जाता है तो उसके बाद जो है हमको कंपैक्शन करना ज़रूरी है। कंपैक्शन हम डोजर्स करते हैं, जिस तरीके से भी करते हों तो हमको कंपैक्शन करना चाहिए। कंपैक्शन इसलिए ज़रूरी है कि जब हम कंपैक्ट कर देंगे तो कोयला प्रेस हो जाएगा। प्रेस हो जाएगा तो उस कोयले के अंदर की जो हवा है बाहर निकल जाएगा। जब बाहर हवा निकल जाएगी तो in the absence of air कभी उसमें फायर नहीं लगेगा, इसलिए कंपैक्शन ज़रूरी है। हमको थर्ड उसमें बेनिफिट ये है कि जब हमको स्टैक करते हैं कोयला है तो उसमें कोयले की यार्ड में जो है कैपेसिटी जो है ज़्यादा हो जाएगी। अगर नहीं कंपैक्शन करते हैं तो यार्ड की कैपेसिटी घट जाएगी, इसलिए कंपैक्शन ज़रूरी है। तो इस सबको लेकर के हमको स्टैकिंग के नियम को स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। इसको जिसको नॉर्मली अवॉइड करते हैं उसको नहीं करना चाहिए, जिससे भी रिक्लेम करने में हमारी असुविधाएँ बहुत बढ़ जाती है। कोयले को जो है हमको कभी-कभी लंबे समय के लिए रखना चाहिए। हालांकि लंबे समय के लिए यार्ड में रखना एडवाइजेबल नहीं है। इसलिए एडवाइजेबल नहीं है कि मैं पहले अपने वीडियो में बता चुका हूँ कि जितना लंबे समय के लिए यार्ड में रखा है तो कोयला उतना हमारा सीवी लॉस होता है। हाँ, तो कभी-कभी तो उसको हमको कंप्रोमाइज़ करके उसमें रखना लाचारी होती है, रखना पड़ता है हमको फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए, लेकिन जितना कम समय रखा जाता है रखा जा रखना चाहिए। नॉर्मली फीफो प्रिंसिपल से हमको रिक्लेम करने का सिद्धांत अपनाते हैं, जिसको मैं अपने पर्सनल लेवल पर मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। मैं लीफो प्रोसेस से रिक्लेम करने का प्रोसेस रिकमेंड करता हूँ कि वो लीफो क्यों करते हैं और फीफो क्यों नहीं करना चाहिए, उसके बारे में अपने लास्ट वीडियो में, पहले के वीडियो में बता चुका हूँ। वो बहुत ही उसको मैं साबित कर चाहूँगा कि कितना अमाउंट हमारा उसमें लॉस होता है। इसलिए कोयला को ज़्यादा समय में यार्ड में रख करके जितना जल्दी हो रिक्लेम करने में ही फ़ायदा हमको सीवी की बचत होती है। और जहाँ तक संभव है कि हमको स्टैक करके फिर रिक्लेम करके ये प्रोसेस को जहाँ तक कम है कम करना चाहिए। डायरेक्ट फीडिंग में हमको पूरा का पूरा जो है सीवी का यूटिलाइजेशन होता है, उसमें बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। तो दैट इज़ वन पार्ट. हमको कोयला को कंपैक्शन करना इसलिए ज़रूरी है कि नहीं कंपैक्ट करेंगे तो जब बरसात होती है, बरसात के समय वो छोटा सा नाला टाइप का यार्ड में बन जाता है, I mean coal bed के ऊपर बन जाता है और नाला के थ्रू कोयला जो है निकलते निकलते जो है सब पतला कोयला जो है चला जाता है और स्लाइड करके चला जाता है आपको रेल ट्रैक पर। इस रेल ट्रैक कहाँ से आता है? रेल ट्रैक जो, वो जो रेल ट्रैक के ऊपर ही स्टैक रिक्लेमर चलता है। तो रेल ट्रैक के ऊपर जब जाता है तो रेल ट्रैक भर जाता है, फिर स्टैकर चला नहीं सकते हैं। इसलिए क्या है कि कंपैक्शन ज़रूरी है। तो कंपैक्शन से हमको yard management का बड़ा प्रोमिनेंट चीज़ है जिसको हमको करना चाहिए। दूसरा yard management का पार्ट है कि उसका हाइट 10 मीटर से ऊपर नहीं ले जाना चाहिए। जहाँ तक संभव है 10 मीटर में ही अपने यार्ड को अगर जगह 10 मीटर के रेंज में रखना चाहिए, उसमें हमको बहुत फ़ायदा फ़ायदा ये है कि हमको रिक्लेम करने में एक तो सुविधा होती है 10 मीटर के हाइट तक। दूसरा फ़ायदा है कि हम ज़्यादा ऊंचा नहीं रह गए हैं तो कोल बेड का जो प्रेशर कम रहेगा नीचे वाले कन कोयले पर, तो प्रेशर कम रहता है तो स्पॉन्टेनियस फायर की टेंडेंसी कम होती है। बट एनीवे अगर कोयला हमको ज़्यादा मिल रहा है और हमारे यार्ड में जगह नहीं है, तब हम एक डेढ़ मीटर हाइट और बढ़ा सकते हैं। हमारा वो that is that should be used for a emergency requirement. Height बढ़ाना इमरजेंसी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिसाइड होना चाहिए, बट फर्स्ट इंस्टांस में 10 मीटर के रेंज में ही हमको यार्ड को मेंटेन करना चाहिए। और भी हमको yard management का बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि यार्ड में स्प्रिंकलर लगे रहते हैं, वो स्प्रिंकलर को हमको बराबर यूज़ करना चाहिए। स्प्रिंकलर यूज़ करने से क्या होता है कि हमको वाटर का फवारा देते हैं तो वाटर क्वांटिटी कम होती है, कोल बेड का टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। कोल बेड का टेम्परेचर अगर हम बढ़ने नहीं देंगे तो फायर नहीं लगेगा, क्योंकि हमको पता है, पहले वीडियो में चर्चा कर सकता हूँ कि 50 डिग्री या 55 डिग्री के ऊपर जब टेम्परेचर जाता है तो उसमें फायरिंग टेंडेंसी डेवलप होने लगती है, यानी कि फायर लगता नहीं है। और 70 ऊपर के जाता है तो फायर स्टार्ट होता है, जैसे स्टार्ट होता है, और 70 से 130 के बीच में फायर लगना चालू होता है। एक बार फायर लगता है तो उस पानी उसमें ज़्यादा क्वांटिटी में डालते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में डालते हैं तो पतले कोयले भींग भींग करके नीचे चले जाते हैं, ऊपर में लम्स बच जाते हैं, लम्स बच जाते हैं तो उसमें एयर गैप ज़्यादा बढ़ जाता है, एयर गैप बढ़ जाता है, वॉइड स्पेस बढ़ जाता है, तो फिर फायर को लगने की और टेंडेंसी ज़्यादा बढ़ जाती है। इस तरह जो है हमको स्प्रिंकलर से स्प्रिंकलिंग करके कोल बेड को टेम्परेचर को ठंडा रखना इंपॉर्टेंट है। वहाँ का एटमॉस्फेयर को ठंडा रखने से तो हम फायर नहीं लगेगा। दूसरी बात है कि हम फायर वगैरह बुझाने के लिए भी अपने पहले के वीडियो में चर्चा कर सकता हूँ। Water injection process, water injection process से हमको अंदर के कोयले के टेम्परेचर डाउन करने में और फायर से बचाने के लिए बहुत ही बड़ा ही ये लाभदायक तरीका है, बहुत यूजफुल तरीका है। इसका ये टेस्टेड है, ट्राइड है, इसको ज़रूर अपना चाहिए, बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है। सभी स्टेशन को मेरी सलाह है कि इस प्रोसेस को अपना चाहिए। इसी सब के साथ मैं इस वीडियो को अभी समाप्त करने जा रहा हूँ और आप लोगों से निवेदन है कि इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। जहाँ तक है कि अपने सभी पावर स्टेशन के बंधुओं तक तो और जो भी पावर स्टेशन से रिलेटेड लोग हैं, ये अपने बंधुओं तक पहुंचाए ताकि अपने पावर स्टेशन, इंडिया के पावर स्टेशन की स्थिति को और बेटर सुधार सकते हैं, हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। इसी के साथ थैंक यू वेरी मच. जय हिंद, जय भारत।